आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
कोरोना काल के बाद बढ़ रही मरीजों की संख्या को देखते हुए महिला अस्पताल में चार ओपीडी लगाई जा रही हैं। इससे पहले दो ओपीडी में डॉक्टर मरीजों को देख रहे थे। अपर निदेशक आगरा मंडल का कहना है कि मरीजों की दिनों दिन बढ़ रही संख्या को देखते हुए ओपीडी बढ़ाई गई है।
लेडी लॉयल में दिनों दिन मरीजों की संख्या बढ़ रही है। काउंटर पर पर्चा बनवाने से लेकर डॉक्टर को दिखाने के लिए मारामारी मची रहती थी। इसके चलते ओपीडी की संख्या बढ़ाई गई है। अपर निदेशक आगरा मंडल डॉक्टर ए के सिंह का कहना है कि अब तक दो ओपीडी में मरीज देखे जा रहे थे, लेकिन मरीजों को देखते हुए अब चार ओपीडी में मरीज देखने की व्यवस्था की गई है।
उसके लिए जो लेडी लॉयल की एसआईसी मैडम है, उनसे मैंने रिक्वेस्ट किया था कि पहले दो ओपीडी चल रही थी तो उसमें अब चार ओपीडी चला दिया जाए, जिससे कि मरीजों की संख्या डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, एक जगह भीड़ इकट्ठी ना हो। और बाकी ट्रायज की व्यवस्था तो है ही है ओपीडी साइड पे, बिना थर्मल स्कैनिंग के अंदर नहीं जाने दिया जाता। उस वाले बिल्डिंग में है, वो मेरे द्वारा देखा गया था।
अपर निदेशक आगरा मंडल डॉक्टर ए के सिंह के निर्देश पर चार ओपीडी में डॉक्टरों ने मरीज देखना शुरू कर दिया है। इस तरह की व्यवस्था होने से दूर दराज से आने वाली महिला मरीजों को परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। पर्चा बनवाने के लिए भी काउंटरों की संख्या बढ़ाई गई है। इस दौरान कोरोना संक्रमण को देखते हुए सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन कराया जा रहा है।
हॉस्पिटल में हमारे यहाँ जो पहले कोरोना के समय में थोड़े मरीज कम आ रहे थे, वो अब संख्या बढ़ती जा रही है। तो उसको देखते हुए और कोरोना महामारी को भी देखते हुए हम लोगों ने डॉक्टरों को चार कमरों में बैठाना शुरू कर दिया है, जिससे कि मरीज एक तो जल्दी उनको ज़्यादा देर वेट ना करना पड़े और ज़्यादा भीड़ भी नहीं लग सके। चार कमरों में डॉक्टर हमारे बैठ रहे हैं और चार कमरों में मरीजों को देख रहे हैं, जिससे मरीज जल्दी जा सकें, दिखाएँ और जल्दी जा सकें।
कितनी मरीजों की संख्या रोजाना आ रही है इस समय?
साढ़े तीन सौ से चार सौ के लगभग मरीज रोज आ जाते हैं।
महिला अस्पताल की सीएमएस कंचन अग्रवाल का कहना है कि कोरोना काल के बाद अस्पताल में मरीजों की संख्या दिनों दिन बढ़ रही है। इसके चलते मरीज देखने के लिए चार ओपीडी की व्यवस्था की गई है। हर ओपीडी में समय पर चिकित्सक पहुंचकर मरीजों को देख रहे हैं। महिला अस्पताल में रोजाना 350 से 400 मरीज दिखाने के लिए आ रहे हैं। भीड़ को देखते हुए अस्पताल में इस तरह की व्यवस्था की गई है। अस्पताल में कोरोना वायरस से बचने के लिए थर्मल स्क्रीनिंग के बाद ही मरीजों को अंदर प्रवेश दिया जा रहा है। इसके लिए पुलिस और सिक्योरिटी गार्ड को तैनात भी किया गया है। सी न्यूज के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।